हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर 41 जो कि Class 8 के लिए है। सब्जेक्ट आपका Maths है। डेट है जिसकी 24 दिसंबर 2021। आप अपना नेम एंड अपनी क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। आज हम आइडेंटिटीज़ और उसके एप्लीकेशंस देखेंगे। Today we are discussing identity और उसके एप्लीकेशन। तो आपको पता है आइडेंटिटी क्या होती है? आपने वाटर भी देखा है, आइस भी देखी है, दोनों सेम होते हैं पर इनकी फॉर्म अलग होती है, फॉर्म डिफरेंट होती है। ऐसी आइडेंटिटी और इक्वालिटी होता है। इनमें इसमें आर एच एस और आर एच एस होता है जो कि डिफरेंट फॉर्म होता है, but both are same for every value of variable, यानी ये दोनों सेम होते हैं वेरिएबल के किसी भी वैल्यू के लिए। Which will put in it, यानी जो भी उसमें पुट करी जाएगी। ये ऑब्टेन होता है multiplying a polynomial with another और सेम पॉलिनोमियल, यानी ये तब होता है जब हम आ, किसी पॉलिनोमियल से ही ऑब्टेन करें। जैसे आपको ये एग्जांपल दे रखा है। अब आपको पता है अगर आ, हमारे राइट साइड में लिखा है थ्री एक्स प्लस फाइव, यानी थ्री एक्स प्लस फाइव ये क्या हो जाएगा हमारा, आ, ये हमारा हो जाएगा फाइव अपॉन में थ्री, फाइव अपॉन में थ्री एक्स हो जाएगा। इक्वल में अगर हम देखें तो अगर हम ऐसे ही क्वेश्चन ले लें थ्री एक्स प्लस फाइव, तो इधर भी हमारा क्या हो जाएगा एक्स फाइव अपॉन में थ्री, तो आप देखिए एक तरफ प्लस का एक तरफ माइनस का हो जाएगा, तो आप इसे कर लेंगे। अब जो एल एच एस होता है वो हमेशा आर एच एस के इक्वल होता है, ये हमें बता रखा है अगर हम कोई भी वैल्यू पुट करें तो। अब यहाँ पे स्टैंडर्ड आइडेंटिटीज़ हैं, चार स्टैंडर्ड आइडेंटिटीज़। फर्स्ट है ए प्लस बी का whole square is equal to A का square plus two A B plus B का स्क्वायर। सेकेंड है ए माइनस बी का whole square is equal to A का square minus two A B plus का बी का स्क्वायर। थर्ड है A plus B A minus B bracket में ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। डी है एक्स प्लस ए और x plus B is equal to X का स्क्वायर प्लस में ए प्लस बी और एक्स और ए बी। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, तो चार एग्जाम्पल दे रखे हैं, उसमें से हम एक ही देखेंगे, बाकी हम अपने क्वेश्चंस करेंगे। फाइंड वाई प्लस वाई और y plus five using suitable identity. आपको सही आइडेंटिटी लिख के वाई प्लस फाइव और वाई प्लस फाइव को मैच करना है। तो अब देखिए वाई प्लस फाइव का होल क्यूब भी तो लिख सकते हैं हम इसे, यानी ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, ए का square plus two A B plus Y का बी का स्क्वायर। तो वाई प्लस फाइव का होल स्क्वायर क्या होगा, वाई की वैल्यू पुट कर दी, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ऐसे ही सेकेंड में भी करना है, x plus five x plus three x plus यानी A x plus A x plus B वाली आइडेंटिटी लग गई, ये वैल्यू पुट कर दी एंड ये हमारा आंसर आ गया। ऐसे ही थर्ड क्वेश्चन है, थ्री ए और बी, थ्री ए और बी के टू बी का ये इसका होल स्क्वायर करेंगे तो थ्री इंटू टू सिक्स हो जाएगा, तो थ्री का स्क्वायर कितना होता है? नाइन नाइन ए का स्क्वायर, फिर टू थ्री ज़ा सिक्स सिक्स टू ज़ा twelve twelve A B and ये हमारा टू का लेडी तो फोर बी का स्क्वायर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो आपको कोई दिक्कत है इससे? नेक्स्ट है find four z minus three y और four z plus three y. तो यूज़ आपको ये वाली आइडेंटिटी यूज़ करनी है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। ज़रूरी नहीं ये ए प्लस बी पीछे और ये ए माइनस बी है तो ये गलत होगा, तो नहीं, ऐसा नहीं है, वो सेम ही होगा। अब आपको आइडेंटिटी यूज़ करनी है तो आपने सिक्स जेड का स्क्वायर माइनस नाइन वाई का स्क्वायर करा। अब यहाँ पे आपको देखे, आपको in let's do the sum by applying, आपको इन सबको सम करने हैं, सूटेबल आइडेंटिटीज़ को यूज़ करने हैं। तो चल के करते हैं इसके आंसर। तो फर्स्ट है five x minus four y का स्क्वायर, तो इसमें ए माइनस बी का होल स्क्वायर आइडेंटिटी लगेगी, यानी ए का square minus two a b plus में बी का स्क्वायर। तो हमने इसके तरह लिख दिया। फाइव का स्क्वायर कितना होता है? ट्वेंटी फाइव एक्स का स्क्वायर, और ये फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी इंटू टू फोर फोर ज़ीरो है, अभी फोर ज़ीरो कर लेंगे फोर्टी एक्स वाई, और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन वाई का स्क्वायर हो जाएगा। नेक्स्ट है second question, two a minus seven b का होल स्क्वायर। तो आप देखिए टू ए का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, टू ए का होल स्क्वायर ऊपर वाली आइडेंटिटी लिख गई माइनस में two, two a seven b plus seven b का होल स्क्वायर। तो टू ए का स्क्वायर यानी फोर ए का स्क्वायर, सेवन टू ज़ा fourteen, fourteen into two twenty eight a b plus में सेवन से सेवन का होल स्क्वायर करेंगे तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन बी का स्क्वायर, यानी ए की वैल्यू हमने टू ए रखी और बी की value seventy seven b. Next है third question, seven x plus three y, seven x plus three y. अगर काम कर रखा है तो हम भेज दूँगी। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी तो हो सकता है ये, आ, ये अगर हम देखें तो इसे हमने ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी देखा है, तो हम इसे आंसर करेंगे। अब वैल्यू पुट करेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिख के, एंड ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number fourth, z plus four और two plus five, x plus a और x plus b equal to x का square plus a plus b plus x plus a b. ये वाली आइडेंटिटी आपको याद होनी चाहिए। तो आ, ये हमने फिल कर ली इसमें, ये हमने फिल कर ली, तो ये हमारी अब अच्छे से याद है, तो आप इसे सुन भी सकते हैं। तो z के स्क्वायर का z का स्क्वायर आ जाएगा four plus five nine, nine z and four five ज़ा ट्वेंटी, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number fifth, तो इसमें आपके चार ही पार्ट थे, तो आई होप आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ पहुँचाएँ कि उन्हें भी कोई भी डाउट ना हो किसी भी चीज़ में। Thanks for watching, bye bye guys.